Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. आज की वीडियो का टॉपिक है who is present in India. तो फ्रेंड्स, वर्तमान में भारत में कौन किस पद पे है, प्रेजेंट में कौन किस, अ, इस टाइम पोस्ट में है, उन सभी को हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। और ये टॉपिक आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बिल्कुल यहाँ पे आपको अपडेटेड लिस्ट मिलेगी। नवंबर तक के आपके जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट appointments हुए हैं उन सभी को हम आज इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं वीडियो को फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है हमारा, Who has been appointed as a new chief of defence staff? Important question mark करिएगा। तो भारत के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन बने हैं? सही आंसर है अनिल चौहान। ये भारत के नए जो है सीडीएस बने हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर अनिल चौहान जो कि हैं उत्तराखंड स्टेट से, ये सेकंड जो है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने हैं भारत के आफ्टर बिपिन रावत जी। तो बिपिन रावत जी ये भारत के पहले जो हैं वो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने थे। और कुछ टाइम पहले ही आपने न्यूज़ ज़रूर सुनी होगी, हेलीकॉप्टर क्रैश में जो है इनका निधन हो गया। इसके बाद देखिए ध्यान रखेंगे एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट कि हमारी गवर्नमेंट के द्वारा पॉस्ट्यूमसली यानी मरणोपरांत जो है इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। ये पॉइंट आपको ज़रूर ध्यान रखना है। सीडीएस की बात करते हैं कि सीडीएस कौन होते हैं। तो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ये फोर स्टार जनरल ऑफिसर रहती हैं who acts as a principal military adviser to the defence minister on matters of all three military services, जो कि कौन-कौन सी हैं, army, navy and Indian air force. Next is who has become the new president of India's oldest political party Congress. तो कांग्रेस के अभी हाल ही में नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स मल्लिकार्जुन खड़गे। ये कांग्रेस के जो है हाल ही में नए अध्यक्ष बने हैं। कांग्रेस के एस्टेब्लिशमेंट हुई थी ट्वेंटी एट ऑफ दिसंबर 1885 में ब्रिटिश राज के दौरान। इसके फाउंडर कौन थे? ए ओ ह्यूम, और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है who has been appointed as a new president of BCCI. बात करें friends board of control for cricket in India के प्रेसिडेंट की, हाल ही में बनी है रोजर बिनी बीसीसीआई के नए प्रेसिडेंट। बीसीसीआई की स्थापना हुई फोर्थ ऑफ दिसंबर 1928 और इसका हेडक्वार्टर जो है वो मुंबई महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has become the new vice president of India. Bharat के नए उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स करेक्ट आंसर है जगदीप धनखड़। ये भारत के जो हैं वो नए वाइस प्रेसिडेंट बने हैं। और एक और चीज़ ध्यान रखेंगे, ये इंडिया के फोर्टीन्थ नंबर के वाइस प्रेसिडेंट बने हैं। इन्होंने वेंकैया नायडू जी का स्थान लिया है या उन्हें सक्सीड किया है, उनकी जगह पर ये अपॉइंट हुए हैं।
Next question is who has become the first tribal woman president of India? Right answer is Draupadi Murmu. तो फ्रेंड्स द्रौपदी मुर्मू जो हैं ये भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनी है। Next question is who has become the new controller general of accounts of India? Bharat की नई लेखा महानियंत्रक कौन बनी है? सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स भारती दास। और भारती दास इस पद को संभालने वाली ट्वेंटी सेवेंथ नंबर की ऑफिसर बनी है। सीजीए की ध्यान रखेंगे क्या होता है CGA? Controller general of accounts. The fiftieth chief justice of India who will become the C, मतलब क्वेश्चन में पूछा गया है कि भारत के फिफ्टीथ नंबर के जो चीफ जस्टिस हैं वो कौन बनेंगे? तो फ्रेंड्स इनका नाम है धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। ये फिफ्टींथ नंबर के जो है वो यानी पचासवीं नंबर के सीजीआई बनेंगे। और इससे पहले जो फोर्टी नाइन्थ नंबर के सीजीआई हैं फ्रेंड्स इस टाइम पे, उनका नाम भी ध्यान रखेंगे उदय उमेश ललित। अगला क्वेश्चन है who has been appointed as a new chairman of Khadi and village industries commission? Khadi और ग्रामोद्योग आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है Manoj Kumar. Next is who is the chairman of securities and exchange board of India, यानी इसे कहते हैं सेबी। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड के अध्यक्ष कौन बनी है? तो right answer is Madhabi Puri Buch. और फ्रेंड्स सेबी का जो हेडक्वार्टर है ध्यान रखेंगे कहाँ पे है? मुंबई में। Who has been appointed as a new chief election commissioner of India? Right answer is Rajiv Kumar. Bharat के जो नए मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं उनका नाम है फ्रेंड्स राजीव कुमार। और ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के जो हैं ये नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने हैं। और अगर हम डिप्टी इलेक्शन कमिश्नर की बात करते हैं तो वो कौन है? अजय भादु। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे देखिए यही पूछा गया है कि नए डिप्टी इलेक्शन कमिश्नर कौन बनी है? सही आंसर हो जाएगा Ajay Bhadu. Who has become the first women director general of Council of Scientific and Industrial Research? तो सी एस I R की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? Right answer is Nallathambi Kalaiselvi. और फ्रेंड्स सी एस I R की स्थापना हुई थी ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर 1942। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। Who has been appointed as a new chairman of the Quality Council of India? Quality Council of India के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो सही आंसर है जक्षय शाह।
Who has become the new attorney general of India? Bharat के नए महान्यायवादी कौन बने हैं? Right answer is R Venkataramani. तो फ्रेंड्स आर वेंकटरमनी भारत के सिक्सटीन्थ नंबर के जो है अटॉर्नी जनरल बने हैं और के के वेणुगोपाल की जगह पर ये अपॉइंट हुए हैं, यानी इन्होंने के के वेणुगोपाल को सक्सीड किया है। Who has been appointed as a new president of Hockey India? Hockey India के जो नए अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है Dilip Tirkey. Who has been appointed as a new chairman of DRDO? तो फ्रेंड्स डीआरडीओ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर हमारा हो जाएगा समीर वी कामत। ये डीआरडीओ के जो है फ्रेंड्स नए अध्यक्ष बने हैं। डीआरडीओ की full form defence research and development organisation है। इसकी स्टेबलाइजमेंट हुई थी 1958 में और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। Who has been appointed as a new Director General of Indo-Tibetan Border Police Force? ITBP के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स करेक्ट आंसर है अनीश दयाल सिंह। आईटीबीपी की स्थापना ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर 1962 को हुई और इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में है। Who has been appointed as a new Director General of CRPF? केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के नए महानिदेशक कौन बने हैं? Right answer is Sujoy Lal Thaosen. ये सीआरपीएफ के नए महानिदेशक बने हैं। सीआरपीएफ की स्थापना ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई 1939 को हुई और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है who has been appointed as a new director general of Indian Council of Medical Research? Right answer is Rajiv Bahl. Next है friends, who has been appointed as a new secretary of India's fifteenth president Draupadi Murmu? तो फ्रेंड्स भारत की जो प्रेसिडेंट है द्रौपदी मुर्मू, उनके नए सचिव कौन बने हैं? The right answer is Rajesh Verma. Who has been appointed as the new Director General of National Centre for Good Governance? Right answer is Bharat Lal. तो फ्रेंड्स भरत लाल राष्ट्रीय सुशासन केंद्र के नए महानिदेशक बने हैं। Who has been appointed as the new Director General of News Services Division of All India Radio? Correct answer is Vasudha Gupta. Who became the 49 Chief Justice of India? तो भारत के 49th number के जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है उदय उमेश ललित। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंडिया के नए सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर कौन बने हैं? Right answer is Suresh N Patel. ये भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बने हैं।
Who is the new director of the Prime Minister's Office? प्रधानमंत्री कार्यालय की नई निदेशक कौन बनी है? Right answer is Shweta Singh. Who has been appointed as the new Principal Director General of Press Information Bureau? Press सूचना ब्यूरो के नए प्रधान महानिदेशक कौन बनी है? सही आंसर है friends Satyendra Prakash. Who has been appointed as a new president of IPL? Indian Premier League के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है Arun Singh Dhumal. Who has been appointed as the new Director General of Indian Council of Agricultural Research? Right answer is Himanshu Pathak. तो फ्रेंड्स, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के नए महानिदेशक बने हैं Himanshu Pathak. Who has been appointed as a new director of National Institute of Immunology? सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड देवाशीष मोहंती। ये राष्ट्रीय प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान के नए निदेशक बने हैं। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Who has become the new chairman and managing director of India Trade Promotion Organisation? तो फ्रेंड्स बात करते हैं यहाँ पे I T P O की, तो इसके नए अध्यक्ष बनी है Pradeep Singh Kharola. Who has become the new director of National Disaster Management Authority? तो फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे मृणालिनी श्रीवास्तव। ये राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के नए निदेशक बने हैं। Who has been appointed as a new Inspector General of the National Security Guard? राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के नए महानिरीक्षक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर है friends Praveen Chhabra. National Security Guard की स्थापना 1986 में हुई और इसका मुख्यालय जो है वो न्यू दिल्ली में है। अगले appointment में बढ़ते हैं। Who has become the chairperson of Competition Commission of India? CCI की जो अभी हाल ही में अध्यक्ष बनी है उनका नाम है फ्रेंड्स संगीता वर्मा और ये एक्टिंग चेयरपर्सन बनी है। सीसीआई के मुख्यालय ध्यान रखेंगे कहाँ पे है, न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है Who is the new Director General of National Security Guard? राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के जो नए महानिदेशक बने हैं फ्रेंड्स उनका नाम है प्रवीण छाबड़ा। और एनएसजी की बात करती हैं तो इसकी स्थापना 1986 में हुई थी और मुख्यालय है इसका न्यू दिल्ली में। Next question is who has been appointed as a new ethics officer and ombudsman of the BCCI? BCCI के नए एथिक्स ऑफिसर और लोकपाल कौन बने हैं? सही आंसर है विनीत सरन।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who has become the new president of All India Football Federation. तो फ्रेंड्स बात करते हैं यहाँ पे अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं। करेक्ट आंसर है कल्याण चौबे, ये ए I F F के नए प्रेसिडेंट बने हैं। Who has been appointed as a new CEO of NITI Aayog. NITI Aayog के नए सीईओ कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा परमेश्वरन अय्यर। नीति आयोग की फुल फॉर्म है national institution for transforming India. इसकी स्थापना फर्स्ट जनवरी 2015 को हुई। हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। प्रेसिडेंट है नरेंद्र मोदी जी और वाइस प्रेसिडेंट है Suman K Bery. Who has been appointed as a new director general of Sashastra Seema Bal? Right answer is S L Thaosen. ये सशस्त्र सीमा बल के नए महानिदेशक बने हैं। एसएसबी की स्थापना 20 दिसंबर 1963 को हुई और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। Who has been appointed as a new director general of Indian Air Force? भारतीय वायुसेना के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है friends Sanjeev Kapoor. Indian Air Force की स्थापना हुई एट्थ ऑफ अक्टूबर 1932। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। एयरफोर्स डे हर साल 8 अक्टूबर को मनाया जाता है और डेप्यूटी चीफ कौन है? Sandeep Singh. Who has been appointed as a new chairman of CBDT? Central Board of Direct Taxes के नए चेयरमैन कौन बने हैं? Answer is Nitin Gupta. CBDT की बात करते हैं फ्रेंड्स, इसकी स्थापना फर्स्ट जनवरी 1964 को हुई और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। Who is the chairman of Indian Space Research Organisation? Right answer is S Somanath. तो फ्रेंड्स हाल ही में इसरो के अध्यक्ष बने हैं S Somanath. Who has been appointed as a first woman chairman of Steel Authority of India Limited? SAIL की पहली महिला अध्यक्ष पद पे किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर है सोमा मंडल। तो फ्रेंड्स सेल की बात करें, इसकी एस्टेब्लिशमेंट 19 जनवरी 94 को हुई और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। Who is the new director general of National Investigation Agency? राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है फ्रेंड्स हमारा Dinkar Gupta is the correct answer. Who has been appointed as a new director general of Bureau of Civil Aviation Security? नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है जुल्फिकार हसन।
Who has been appointed as a new Director General of National Informatics Centre? राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के नए महानिदेशक कौन बने हैं? Answer is Rajesh Gera. अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as the new chief of Indian Army? भारतीय थल सेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? The right answer is Manoj Pande. Who has become the new vice president of Indian Army? भारतीय थल सेना के जो नए उपाध्यक्ष बने हैं उनका नाम है B S Raju. Who has become the new navy chief of India? बात करें फ्रेंड्स भारत के नए नौसेना प्रमुख की तो उनका नाम है आर हरि कुमार। इंडियन नेवी जो है फोर्थ ऑफ दिसंबर को अपना नेवी डे मनाता है और हेडक्वार्टर है नेवी का न्यू दिल्ली में। Who has been appointed as a new economic adviser of India? तो फ्रेंड्स नए चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र इंडिया के कौन बने हैं? Answer is V Anantha Nageswaran. Next question है, राज्यसभा में नए सेक्रेटरी जनरल कौन अपॉइंट हुए हैं? Correct answer is Pramod Chandra Modi. ये नए सेक्रेटरी जनरल बने हैं राज्यसभा में। इसके अलावा फ्रेंड्स राज्यसभा के जो डिप्टी चेयरमैन है उनका नाम है हरिवंश नारायण सिंह। राज्यसभा में जो लीडर ऑफ अपोजिशन यानी विपक्ष के नेता हैं वो है मल्लिकार्जुन खड़गे और लीडर ऑफ हाउस कौन है? Piyush Goyal. Who has become the new private secretary of Prime Minister Narendra Modi ji? तो फ्रेंड्स मोदी जी के जो नए निजी सचिव बने हैं उनका नाम है विवेक कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed the new chairman of Bombay Stock Exchange? तो फ्रेंड्स बात करते हैं बीएसई के जो नए अध्यक्ष बने हैं उनका नाम क्या है? सही आंसर है S S Mundra is the right answer. BSE यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना नाइन्थ ऑफ जुलाई 1875 को हुई। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में और इसके एमडी सीईओ हैं Ashish Kumar Chauhan. Who has been appointed as a chairman of National Commission for Scheduled Caste? Right answer is Vijay Sampla. तो फ्रेंड्स राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष बने हैं विजय सांपला। बात करें N S N C S C की तो इसकी स्थापना हुई नाइनटीन ऑफ फरवरी 2004 को। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। Who is the Director General of National Security Guard? तो फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हो जाएगा एम ए गणपति। तो राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के जो नए महानिदेशक बने हैं उनका नाम है M A Ganapati. Who has become the new chairperson of the Central Board of Secondary Education? Friends बात करें सीबीएसई की तो सीबीएसई की नई अध्यक्ष बनी है निधि छिब्बर। सीबीएसई की स्थापना हुई सेकेंड ऑफ जुलाई 1929 और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है।
Who is the new chairman of Union Public Service Commission? UPSC के नए अध्यक्ष बने हैं friends doctor Manoj Soni. UPSC की स्थापना हुई फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 1926, हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में। Next question is who is the new director general of Geological Survey of India? जो भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण है इसके नए महानिदेशक बने हैं doctor S Raju. Who has been appointed as the new Director General of Military Operations? Correct answer हो जाएगा फ्रेंड्स मनोज कुमार कटियार। तो सैन्य अभियान के जो नए महानिदेशक बने हैं उनका नाम है Manoj Kumar Katiyar. Who has been appointed as a new Deputy Chief of Army Staff of the Indian Army? भारतीय सेना के नए Deputy Chief of Army Staff कौन बने हैं? सही आंसर है Channira Bansi Ponnappa. Next question is who has become India's first National Maritime Security Coordinator? Bharat के पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक कौन बने हैं? आंसर है जी Ashok Kumar. Who has been appointed as the new Director General of Indian Coast Guard? Friends यहाँ पे बात हो रही है भारतीय तटरक्षक की, तो इसके नए महानिदेशक कौन बनी है? Answer is Virendra Singh Pathania. Who is the re chairman of Research and Analysis Wing? तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात हो रही है रॉ की, रॉ मतलब है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के फिर से अध्यक्ष कौन बनी है? Answer is Samant Goel. Who has been appointed as a new chairman of Staff Selection Commission? SSC के नए अध्यक्ष कौन बनी है? सही आंसर है S Kishore. Who has been appointed as the new chairman of Broadcast Audience Research Council India? तो फ्रेंड्स बार्क इंडिया के जो नए चेयरमैन बनी हैं इनका नाम है Shashi Sinha. Who has been appointed as the new chairman of the University Grant Commission? UGC के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है एम जगदीश कुमार। अगला क्वेश्चन है friends, who has been appointed as a new director general of FICCI? तो फिक्की के नए महानिदेशक कौन बने हैं? सही आंसर है अरुण चावला। फिक्की की फुल फॉर्म है Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. इसकी स्टेबलाइजमेंट हुई 1927, हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में और नए फिक्की के जो प्रेसिडेंट बनी है, ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स संजीव मेहता उनका नाम है। Who has been appointed as a new Director General of Border Security Force? BSF के नए महानिदेशक कौन बने हैं? पंकज कुमार सिंह। बीएसएफ की स्थापना हुई 1 दिसंबर 1965, हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में और इसका मोटो है life long duty.
Who has become the new chairperson of National Highways Authority of India? Correct answer is Alka Upadhyay. भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की नई अध्यक्ष बनी है Alka Upadhyay. Who is the first president of Indian Space Association? भारतीय अंतरिक्ष संघ के पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर है Jayant Patil. Who has been appointed as the new chief of Indian Air Force? भारतीय वायुसेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा Vivek Ram Chaudhari. Who has become the new chairman of Chief of Staff Committee? Chief of Staff Committee के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स मनोज मुकुंद नरवने। अगला क्वेश्चन है Who has been appointed as a new chairman of Central Board of Indirect Taxes and Customs Customs? CBIC के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा friends Vivek Johri is the correct answer. Who has become the Director General of Narcotics Control Bureau? Narcotics Control Bureau के महानिदेशक कौन बने हैं? Correct answer is Satya Narayan Pradhan. Narcotics Control Bureau की स्थापना 17 मार्च 1986 को हुई। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और इसके डायरेक्टर जनरल बने हैं Satya Narayan Pradhan. Who has been appointed as the new Director General of National Disaster Response Force? Correct answer is Atul Karwal. ये राष्ट्रीय आपदा मोचन बल के नए महानिदेशक बने हैं। एनडीआरएफ की स्थापना 19 जनवरी 2006 को हुई। हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में। Who has been appointed as the new Director General of Central Industrial Security Force? Right answer is Sheel Vardhan Singh. ये सीआईएसएफ के नए महानिदेशक बने हैं। सीआईएसएफ की स्थापना 10 मार्च 1969 को हुई और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। Who has become the director of National Crime Records Bureau? Right answer is Vivek Gogia. राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के नए निदेशक बने हैं friends Vivek Gogia. Who has been appointed as the new chairman of and CEO of Railway Board? तो रेलवे बोर्ड के जो नए अध्यक्ष और सीईओ बने हैं उनका नाम है V K Tripathi. Who has been re-elected as a chairperson of National Commission for Women? राष्ट्रीय महिला आयोग की फिर से अध्यक्ष कौन बनी है? सही आंसर हो जाएगा Rekha Sharma. Who has become the new Director General of National Cadet Corps? राष्ट्रीय कैडेट कोर के नए महानिदेशक बने हैं Gurbir Pal Singh.
What is the name of Lok Sabha speaker at present? तो फ्रेंड्स बात करें प्रेजेंट में लोकसभा स्पीकर कौन है तो आंसर हो जाएगा ओम बिरला। और लोकसभा के इस टाइम में महासचिव कौन है तो उनका नाम भी ध्यान रखेंगे Utpal Kumar Singh. Who has become the new chairman of bed bank? ये नए चेयरमैन कह लीजिए या पहले ही चेयरमैन है बेड बैंक के, और इनका नाम है पद्म कुमार माधवन। अगला क्वेश्चन है who has been appointed as a new chairman of National Human Right Commission? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा अरुण कुमार मिश्रा। एनएचआरसी जो है नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, इसकी स्टेब्लिशमेंट ट्वेल्थ अक्टूबर 1993 को हुई। हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में। Who is the governor of Reserve Bank of India? तो आरबीआई के गवर्नर कौन है? आंसर is Shaktikanta Das. ये आरबीआई के ट्वेंटी फिफ्थ नंबर के गवर्नर हैं और आरबीआई का जो हेडक्वार्टर है फ्रेंड्स याद रखेंगे वो है मुंबई में। Who has become the new Central Vigilance Commissioner of the country? देश के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बने हैं? Answer is Suresh N Patel. Who has become the new Director General of National Anti-Doping Organisation? Answer is Siddharth Singh Longjam. ये राष्ट्रीय डोपिंग विरोधी संस्था के नए महानिदेशक बने हैं। Who has been appointed as a new chairman of the Airport Authority of India? Answer is Sanjeev Kumar. Who has become the new spokesperson of the Ministry of External Affairs? अच्छा friends, Ministry of External Affairs किसके पास है? डॉक्टर एस जयशंकर जी के पास में। और इसके जो नए स्पोक्स पर्सन बने हैं उनका नाम क्या है? आंसर हो जाएगा Arindam Bagchi. Who has been appointed as the new Director General of Border Road Organisation? Answer is Rajiv Chaudhary. ये बी आर ओ के नए महानिदेशक के रूप में अपॉइंट हुए हैं। बी आर ओ के एस्टेब्लिशमेंट सेवेंथ ऑफ मई 1960 को हुई और हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में। Who has become the new Comptroller and Auditor General of the country? Answer is Girish Chandra Murmu. ये भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक बने हैं। Who is the Director General of Railway Protection Police Force? Railway सुरक्षा बल सेवा के महानिदेशक कौन बने हैं? Answer is Sanjay Chandra. Who has become the new president of Athletics Federation of India? Answer is Adille Sumariwalla. ये भारतीय एथलेटिक्स महासंघ के नए अध्यक्ष बने हैं। Who has been appointed as a new Chief Information Commissioner of India? Bharat के नए मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Right answer is Yashvardhan Singh.
Yashvardhan Sinha. Who has become the new chairman of National School of Drama? National School of Drama के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर is Paresh Rawal, ये सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, देखिए, who has been appointed as a new chairman of the National Space Promotion Authority of India? सही आंसर हमारा हो जाएगा पवन गोयंका। तो फ्रेंड्स याद रखेंगे, पवन गोयंका भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन प्राधिकरण केंद्र के अध्यक्ष बने हैं। अगला क्वेश्चन है, who is the national security adviser of India? Bharat के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? Answer is Ajit Doval. Who has been appointed as a new chairman of Telecom Regulatory Authority of India? तो ट्रे के जो नए अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है doctor P D Vaghela. Who is the chairman of fifteenth finance commission? पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? सही आंसर है Nand Kishore Singh. Who is the director general of CBI? Central Investigation Department के डायरेक्टर जनरल कौन बनी है? Answer is Subodh Kumar Jaiswal. Who has been appointed as a first Lokpal of India? Bharat के प्रथम लोकपाल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर है पिनाकी चंद्र घोष। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे सभी क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। टेस्ट के लिए आप लोगों से दो क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जा रहे हैं, आप लोग कमेंट सेक्शन में अपने आंसर करिएगा। पहला क्वेश्चन है, who has become the new chief of defence staff of India? तो अभी हाल ही में भारत के जो नए सीडीएस बने हैं उनका नाम क्या है? सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, who has become the new president of BCCI? Board of control for cricket in India के जो नए प्रेसिडेंट बनी है उनका नाम क्या है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी ये जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो कंप्लीट होता है। Thank you so much for watching this video.